स्वागत है आप सभी का mygadgetexperience में। दोस्तों, इस वीडियो में एक बहुत बढ़िया 4.1 channel home theatre system Sony SA D40 का Unboxing, Review और Sound Test करेंगे, जो काफ़ी पहले लॉन्च हो चुका है और बहुत पॉपुलर भी है। मैंने इसका 2022 मॉडल फ्लिपकार्ट से ऑफर के तहत आठ हज़ार पाँच सौ इकतालीस रुपये में खरीदा है। वैसे इसका रेगुलर प्राइस पंचानवे सौ रुपये है। सबसे पहले इसकी Unboxing करते हैं। बॉक्स में जरूरी फीचर्स को मेंशन किए गए हैं। बॉक्स के अंदर एक बड़ा सा मेन सबवूफर यूनिट, साइड में चार सैटेलाइट स्पीकर्स, यूजर मैनुअल और एक्सेसरीज रखे हुए हैं। पूरी तरह से ओपन कर लेते हैं। मेरे पास ब्लैक कलर का वेरिएंट है। एक्सेसरीज के रूप में एक छोटा सा रिमोट कंट्रोलर, दो triple A battery, power cable, power adapter और ऑक्स टू ऑक्स केबल है। साथ में यूजर मैनुअल और वारंटी कार्ड भी है। इस home theatre system का मेन यूनिट वूफर यूनिट है। यह ब्लैक कलर का, साइज में काफी बड़ा है, लेकिन साइज के हिसाब से ज्यादा वजन का नहीं है। इसका मेन बॉडी एमडीएफ बोर्ड की बनी है, जो कि ज्यादा मजबूत तो नहीं लग रहा। इसे पीछे की ओर झुकाया गया है। फ्रंट में 6.5 इंच का वूफर ड्राइवर लगा है, जो मेटल की जाली से ढकी है। इसी के नीचे होल दिए हैं। लेफ्ट में पावर बटन, इनपुट सिलेक्शन के लिए फंक्शन बटन और एलईडी इंडिकेटर दिए हैं। राइट में यूएसबी पोर्ट और प्ले पॉज ट्रैक चेंज करने के लिए बटन दिए हैं। बाकी पूरा बॉडी ब्लैक सरफेस है। पीछे यहाँ से ऑक्स केबल, पावर केबल और बाकी सैटेलाइट स्पीकर को कनेक्ट करने के लिए पोर्ट दिए हैं। साथ में दिए चार सैटेलाइट स्पीकर प्लास्टिक बॉडी की है और स्पीकर को मेटल की जाली से कवर किया गया है। सामने सोनी की ब्रांडिंग है। पीछे वॉल माउंट के लिए होल दिए हैं। इनके केबल की लंबाई लगभग 10 फीट है। Sony SA-D40 एक 4.1 स्टीरियो channel speaker system है, जो टोटल 80 वाट आरएमएस का पावर आउटपुट देता है और Connectivity के लिए ऑक्स पोर्ट, यूएसबी पोर्ट और वायरलेस कनेक्शन के लिए ब्लूटूथ 5.0 है। यह एक स्टीरियो channel speaker system है, इसलिए प्लेसमेंट के लिए इसके सैटेलाइट स्पीकर्स को वूफर यूनिट के लेफ्ट और राइट साइड में दो-दो स्पीकर रख सकते हैं, या एक लेफ्ट और एक राइट स्पीकर को वॉल माउंट कर दें और एक लेफ्ट और एक राइट स्पीकर को वूफर के दोनों साइड में रख दें। इनके केबल लंबे हैं, इसलिए स्पीकर्स को फैलाकर दूर तक रख सकते हैं। इस home theatre system में मैंने अलग-अलग इनपुट मोड में अनेक सॉन्ग, मूवी, ओटीटी कंटेंट सुने हैं और Connectivity, ऑडियो स्ट्रीमिंग में कोई परेशानी नहीं हुई है। रही बात sound quality की, तो इस home theatre system से एक्सीलेंट साउंड सुनने को मिलता है। ऑडियो की क्लैरिटी, बेस की क्वालिटी बहुत इंप्रेसिव है। ऑडियो में वोकल्स और ट्रेबल्स क्लियर है, हाई वॉल्यूम में भी इरिटेट नहीं करती है।
चले तो ये बात हो गई।
होश न खुद कहीं जोश में देखने वाला।
मेरे माहिया सनम जानम किवे करे
स्लो मोशन में पलटो।
डाल दिया। अगर वो पुलिस के पास गया तो तेरा भांडा भी फूट जाएगा और तू दर दर की ठोकर।
इसका बेस स्पेशली इम्प्रेस करेगा। बेस ज़्यादा डीप सुनाई देता है, लोअर बेस को बहुत अच्छे से हैंडल करता है, इसलिए साउंड मेलोडियस सुनाई देता है, साउंड क्लियर मिलेगा।
इनके चेहरे तो देखिए कितने खूंखार लग रहे हैं। मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ। मैं भी।
साउंड में क्रिस्पनेस थोड़ी कम मिलती है। इस speaker system में ऑडियो का सिग्नेचर वॉल्यूम के आधार पर बदल जाता है। बेस को ज़्यादा बूस्ट किया गया है, इसलिए कम वॉल्यूम में बेस ज़्यादा सुनाई देता है। वोकल्स और ट्रेबल्स थोड़े दबे हुए तो लगते हैं, फिर भी पर्याप्त सुनाई देता है। जैसे जैसे वॉल्यूम बढ़ाते जाते हैं बेस धीरे से बढ़ता है, लेकिन वोकल्स ट्रेबल्स ज़्यादा बढ़ते जाते हैं और 50% से थोड़ी ऊपर वॉल्यूम में बैलेंस्ड ऑडियो मिलता है, जिसमें बेस, ट्रेबल्स और वोकल्स लगभग बराबर सुनाई देता है। फुल वॉल्यूम में साउंड के बेस में असर पड़ता है, सही से बेस नहीं बढ़ पाता, लेकिन बेस के मुकाबले वोकल्स और ट्रेबल्स ज़्यादा सुनाई देता है। मतलब हाई वॉल्यूम में वोकल्स और ट्रेबल्स डोमिनेट करती है। इस speaker system के साउंड को इस तरह से ट्यून किया गया है कि इसे सभी प्रकार के ऑडियो कंटेंट के लिए यूज़ किया जा सकता है। अगर ओल्ड मेलोडियस सॉन्ग या कोई भी सॉन्ग सुनना चाहें, डीप बेस को अच्छे से महसूस करना चाहें, वोकल क्लैरिटी अच्छे से सुनना हो तो वॉल्यूम को 50% तक रखें। अगर आप कोई मूवी ओटीटी कंटेंट देखना चाहते हैं जिसमें ज़्यादा डिटेल्स के साथ ऑडियो सुनना चाहते हैं, वोकल्स में ज़्यादा इंटेंसिटी चाहते हैं, क्लैरिटी चाहते हैं, तब वॉल्यूम को हाई तक ले जा सकते हैं। इस तरह के साउंड तब सुनाई देता है जब यह speaker system बिल्कुल सामने हो। अगर आप इस Sony SA-D40 speaker system के बगल में थोड़ी दूर में हैं, तब हैवी बेस सुनने को मिलता है। इसका मतलब यही है कि वूफर यूनिट का प्लेसमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है हेवी बेस के लिए। इस speaker system के स्टीरियो चैनल होने के कारण इसमें साउंड का बढ़िया स्टीरियो इफेक्ट सुनने को मिलता है। चार सैटेलाइट स्पीकर के कारण ऑडियो फैला हुआ सुनाई देता है। 80 वाट के हिसाब से बढ़िया लाउडनेस मिल जाती है। तो ऑडियो quality के मामले में यह speaker system एक्सीलेंट है। यूएसबी, ऑक्स और ब्लूटूथ तीनों मोड से connectivity में कोई दिक्कत नहीं हुई है। इसका रिमोट कंट्रोलर थोड़ा हैंडी है, जिसमें लिमिटेड कंट्रोल है। चाहें तो रिमोट कंट्रोलर से कंट्रोल करें या speaker system के बटन से। यह speaker system बहुत फास्ट रिस्पॉन्स करता है, डिले नहीं करता है। इसमें कोई एलईडी डिस्प्ले तो नहीं है, लेकिन एलईडी इंडिकेटर सफिशिएंट है स्टेटस जानने के लिए। इनके कुछ ड्रॉबैक्स को देखें तो इसमें किसी प्रकार का ऑडियो सेटिंग जैसे बेस कंट्रोल, ट्रेबल कंट्रोल, यहाँ तक कि साउंड मोड भी नहीं मिलता है। सिर्फ वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते हैं, वो भी सिर्फ रिमोट कंट्रोलर से। हालांकि यूजर हैबिट को ध्यान में रखते हुए बेस, वोकल्स, ट्रेबल्स को वॉल्यूम लेवल के द्वारा इस तरह से कंट्रोल किया गया है कि बेस, वोकल्स, ट्रेबल्स कंट्रोल की जरूरत नहीं पड़ती है, फिर भी डायरेक्ट कंट्रोल न कर पाना Drawback ही है। वॉल्यूम कंट्रोल के अलावा रिमोट कंट्रोलर में on off, input mode, play, pause, track change जैसे उतने ही कंट्रोल बटन दिए हैं जितने speaker system में हैं। रिमोट कंट्रोलर का छोटा साइज मुझे काफ़ी अच्छा लगा। यह ध्यान जरूर रखना है कि speaker system में वॉल्यूम कंट्रोल के लिए कोई बटन नहीं है, सिर्फ रिमोट कंट्रोलर में है, इसलिए रिमोट कंट्रोलर को संभाल कर रखें। एलईडी डिस्प्ले न होने के कारण भी वॉल्यूम के करंट लेवल और ट्रैक नंबर का पता नहीं चलता। जब इस speaker system को ऑफ करने के बाद फिर से ऑन करते हैं तब पिछली वॉल्यूम लेवल को याद नहीं रखता और डिफ़ॉल्ट वॉल्यूम बहुत कम में सेट रहता है, जिसे आवश्यकता अनुसार फिर से बढ़ाना पड़ता है। ऐसे में अगर रिमोट गुम हो जाए तब वॉल्यूम को बढ़ा नहीं पाएंगे। यह speaker system बहुत पहले लॉन्च हुआ है, इसलिए optical port, HDMI ARC port नहीं मिलेगा। ओवरऑल यह Sony SA-D40 speaker system एक बहुत बढ़िया speaker system है। इसकी melodious sound quality, impressive deep bass, easy setup इसका एडवांटेज है, जबकि ऑडियो सेटिंग या ऑडियो कंट्रोल का न होना ओल्ड मॉडल है, इसलिए नए इनपुट मेथड का न होना डिसएडवांटेज कह सकते हैं, क्योंकि अभी के speaker system में नए Connectivity ऑप्शन मिल जाते हैं। इस हिसाब से यह speaker system इसके प्राइस में महंगा लगेगा। यह speaker system उनके लिए बेस्ट है जो mobile phone, pen drive, laptop या डेस्कटॉप कंप्यूटर सिस्टम से कनेक्ट करके अधिकतर समय सॉन्ग्स, ओल्ड सॉन्ग्स सुनना पसंद करते हैं। ऑडियो कंट्रोल का झंझट नहीं, यूज़ करने में आसान हो, प्लग एंड प्ले जैसा, और कभी-कभी मूवीज़ भी देख लें तो भी दिक्कत नहीं है। यह speaker system उनके लिए सूटेबल नहीं है जो अपने speaker system में अपनी रुचि के अनुसार ऑडियो सेटिंग या ऑडियो कंट्रोल करना चाहते हैं। इसका परचेस लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आने वाली वीडियो में इस Sony SA-D40 का comparison Obage HT244 4.1 channel home theatre system से करेंगे, तो इस चैनल से जुड़े रहिएगा। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद।